दोस्तों आज मैं आपके जबदस डिमांड पर एक ऐसी मूवी एक्स्प्रीन करने वाला हूँ जो एक ऐसी मितिकल इंटियन पथर के बारे में जो एक गुप मंदिर में पाया जाता है जो सच में एक रहसे में शक्तिक और ताविजम के बारे में बताया गया है जिसके मदद स इसे किसी भी किमत पर पाना चाते है वहाई इस मूवी में ऐसे कई चीजे जिसे एक्चुली में साइन्स कितू समझाय जा सकता है जो मैं आपको एक्स्प्लेशन के दौरान ज़रू समझाऊंगा तो चलिए शुरुआ करते हैं मूवी की एक्स्प्लेशन से फिल्म की शुरुआत एक दर्दनाक सीन से होती है जहां एक मैला चीक्ते चिलाते एक रहसे में बच्ची को जनम देती है क्योंकि उस बच्ची की एक आख में डबल विजन यानि की दो कुछलिया होती है जिसकी तुरंद बाद हमें कुछ अजीब सीन दिखाया जाते है जिसका मूवी के प्लोट से क्या ले ना देना है हम ही आगे पता चलेगा आब अगले सिन में हम फोरें अफेर पुलिस ओफिस हौंक को देखते है और अगर मैं हौंक का बैक्राउंड दू तो उसने कुछ मेंने पहले करप्शन का परदा फाश किया था जिसमें उसकी पत्नी चिंग के कजन को भी जेल हुई इससले बदले के आग में जेल से छूटते ही हौंक का कजन हौंक की बेटी को मारने बढ़ता है लेकिन जैसे उसने गोली चलाई गोली फिजिक्स के लोग को डिफाय करते वे हौंक की बेटी के सिर से डिफलेक्ट होते वे उल्टा उसी को लग जाती है आव वो गोली कैसे डिफलेक्ट हुआ इसके बारे में आगे समझाओंगा हौंकि उसका कजन उसी पर धेर हो जाता है पर क्योंकि वो गोली हौंक की बेटी के सिर को चूकर निकल गई थी इसकी वज़े से उसकी बोलने की शमता चली गई इसलिए हौंक तब से कोई-कोई का जिम्मेदार मानने लगा क्योंकि ना उसने कजन को पकड़वाया होता ना वो उससे बदला लेता जिस वज़े से वो तब से अपने घर नहीं जाता और 24 गंटा अपने ओफिस में ही रहता है आप इसके बाद हमें एक ओफिस का सीन दिखाया जाता है जहां एक एंप्लोई अपने बोस को उसके केबिन में मरा हुआ पाता है इसले फिर तुरंट वहां फॉरंसिक टीम पहुच जाती है जिने लाश की नाक से खास तरह का फंगस मिलता है और अब हमें समझ में आता है कि उस प्रेगनेट बच्ची को दिखाने के बाद ऐसे सीन्स क्यों दिखाये क्योंकि ये फंगस से मिलते जुलते है वहाई ओफिसर फैंक के पूसाज करने पर ओफिस के स्राब उसे ये बताते कि उनका बहुत सुबा से कहीं बाहर ही नहीं गए जिने अजीब कारण से इतने गर्मी में भी थंड लग रहा था जिसी वज़र से उनने ओफिस के सारे सी बंद करवा दिये दूसरी तरह फॉरण से एक एक्सपर्ट क्रोनर एक अजीब खोश करती है कि इनकी मौट थंडे पानी में डूबने से हुई जो मुम्किन ही नहीं है क्योंकि वहाँ पर पानी का एक भी बुन नहीं था और ना ही आगे जाकर क्रोनर को उनके लंग्स में पानी मिला जी सवजे से सब भी हैरान थे यह आखिर कातिल ने इसे कैसे मारा इसके बाद सीन एक मैला के तरह मुड़ती है जो एक न्यूस पेपर रखने के बाद शौर के लिए चली जाती है पर आखिर यह सी न्यूस पेपर के तरफ क्यों फोकस किया गया यह हमें आगे पता चलेगा ताभी फिर देखते ही देखती अचानक में अजीब कारण से वहां आग लग जाती है और अब जैसे ही वो मेला चारो तरह आख की लपते देखती है वो तुरन फायर बिगर को कॉल करके बुलाती है लेकिन जैसे ही वो घर से बाहर निकलने के लिए दरवाजा खुलती है वैसे ही वो आख की लपतों में बूरी तरह से जुलस कर मारी जाती है इसके बाद फिर वहाँ पर फैंग अपने टीन के साथ चानबीन के लिए पहुच जाता है पर यहाँ हम नोटिस करते हैं कि वहाँ जलने का नामो निशान नहीं था मानो यहाँ कभी कोई याग लगी ही नहीं हो जबकि माईला ने मरने से पहले फायर बिगर को कॉल भी किया था इतना कमने कि उस माईला के लाश को देख कर ऐसा लग रहा होता है जैसे वो बाट थब में डूप कर मरी हो एक और खास बार की ऑफिसर्स को उस माईला के नाक से वही फंगस मिलता है जो पिछले वारदात पर भी मिला था उपर से जाच करने पर क्रोनोर को पता चलता है कि इसकी मौद बहुत ही ज़ादा तापमान में जलने के कारण हुई वाई दूसरी तरफ हम हौंग को देखते हैं जिससे मिलने के लिए उसकी पत्नी और बेटी उसके ऑफिस आते है क्योंकि उसकी पत्नी चाती थी कि आज वाउंग अपनी बेटी को हॉस्पिडल लेकर जाए क्योंकि उस चोड के कारण आज भी उसका इलाज चल रहा है इसलिए वांग अपने बेटी को लेकर हॉस्पिटल पहुचता है पर यहां जब वांग डॉक्टर से बाते कर रहा होता है तब ही उसकी बेटी इदर उदर गुंगते वे हॉस्पिटल के डराउने लैब में पहुच जाती है जहां उसे एक नवजात बच्चे की केमिकल में ड तो अचानक से देखता है कि उसकी पेट से काफी कुन बह रहा है और फिर अगले पर उसकी मौट भी हो जाती है आप क्यूं कि ये फादर अमेरिकन नाग रिखते इस वज़े से ये केस वांग को सौब दिया जाता है यहां फादर के नाग से भी बिलकुल वैसा ही फंगस मि दिया था वाई क्योंकि फादर एक अमेरिकन नाग रिखते इसलिए इसके इसकी चानवें के लिए अमेरिका से एबिया ओफिसर केविन को ताइवान बुलाया जाता है वाई केविन से विंगलिश समझता था और क्योंकि हुआ के अलाबा किसी को भी इंगलिश नहीं आती इसलिए वाउं को इसके इसमें केविन का पार्टनर बना दिया जाता है इसके बाद वाउं केविन को लेकर एक प्रिसे में लिकले जाता है जहां वो फ्रिस फादर की पर बने हुए सिंबल को देखकर एक खास बात बताता है कि यह सिंबल कई साल पहले चाइना के पुराने मंदिर में देखा गया था और साथ ही इस मंदिर में कई सारे ऐसे पत्थर भी पाए गए जिन में अजीब पहली में लिखावड बनी वी थी इसी दोरान फिरम में कमपनी का सीन दिखाय जाता है जहां एक अंजान आदमी को लेकर उस कमपनी की लोग एक मंदिर में कर ये खास तरह का रिच्वल शुरू करते हैं और फिर पीचे से चाकूब होकर उस रिच्वल के नाम पर उसे बली चड़ा देते हैं अब ये लोग क्या कर रहे थे और इस मंदिर का क्या रहसे है ये कुछी देर में रिवील होगा इधर वांग मंदिर के पतों पर बनी पह किसी केस में इसले मूवी का फोकस थोड़ी देर के लिए उस न्यूस पर पर रुख गया था यानिकी कातिल के उनसे कोई जाती दुश्मनी नहीं थी जीसी पैटन को देकर दोनों भी उस कातिल के अगले शिकार के नाम का पता भी लगा लेते अब अगले दिन अमेरिका से उस फंगस की रिपोर्ट आ जाती है जहां कि एक्सपर्ट्स वारों केविन से ये शेयर करते हैं कि ये एक तरह का हाइब्रिड फंगस है जो दुनिया में बहुत ही कम पाय जाता है कातिल इस फंगस को एसी के अंदर प्लांट कर देता है जिससे ये फंगस इंसान के रास्त और जो इसा करता है जीस से शिकार बिलकुल वैसा ही चीस आलूसीनेट करता है जो कातिल के न से करवाना चाता है और क्यों कि शिकार वैसा मैसूस करता तो दिमाग भी शरी की गती वीडियो को बिल्कुल वैसा ही कर देता है जिससे इंसान की मौत हो जाती है जैसे की कोई थंड की वज़े से मर गया और कोई जलकर बल की सच्चा ही कुछ और ही होती है वहाई दूसरी दरब मंदिर के दो लोग उस मरेवे आदमी की लाश को लेकर ठिकाने लगाने के लिए कही ले जा रहे होते हैं लेकिन ट्राफिक के वज़े से उनकी कुछ लोगों से अनबन हो जाती है जिसकी वज़े से मंदिर वाले लोगों को भागना पड़ता है क्यूंकि वहाँ मौजूर बिड़ को उनकी गाड़ी में लाश के होने का पता चल चुका था यहाँ भी फिर हौंग और केविन पहुच जाते है जहाँ उन्हें पता चलता है कि इस लाश के से देल को निकाल लिया गया इसके बारे में अब और समझने के लिए लाश की फोटोग्राफ से लिए हौंग फिर से प्रीसे में लिकले जाता है हम उन तस्वीर को देखकर प्रीस अब को शौकिंग जानकर इशाय करता है कि कातिल जो भी है वो यह सारा हत्यां अमर होने के लिए कर रहा है दरसल ताविजम में पांस तरह के हल के बर में पताया गया है जिनके नम फ्रीजीड हैल, फायर हैल, डिसेंबॉल्मेंट हैल, हार्ट एक्स्टैक्शन हैल और टंग रिमूबल हैल है और इनी पाच पड़ाओ को पार करके वो कातिल अमर होने के छटबे पड़ाओ की तरह बढ़ेगा जैसा कि हमने उसकी किये चार कुछ में देखा जैसे कि थंट से मरना, जो की फ्रीजीड हैल है, जलकर मरना, जो की फायर हैल है मार कर पेट की चर्बी निकाल लेना, जो की डिसेंबॉल्मेंट हैल है और किसी को मार कर उसका दिल निकाल लेना, वो हार्ट एक्स्रैक्शन हैल है जीसे साब से देखा जाये तो अब बर्स टंग रिमोवल, यानि कि जोमार को बाहर निकाल कर मारने वाला ही तरीका बचा हुआ है वो ये भी शेय करते कि इतियास में ऐसी एकोशिश वांग शेंग नाम के शक्षने की थी क्योंकि उसके पास डबल विजन था, जीसकी मदद से वो अपनी शिकार को किसी भी तरीके से मार सकता था क्योंकि उसका डबल विजन यूसे ऐसी शक्ति प्रदान करता था इसी दोरान वांग को के उनका फोन आता है, जो उसे बताता है कि जिस वैन में लाज मिली थी इसलिए उन दोनों को पकड़ने के लिए फैंग पुलिस फोर्स लेकर उस मंदिर के लिए पहुँच जाता है लेकिन इससे पहले कि पुलिस उन्हें गिर्वतार करते हैं, कर्ड के फॉल्लवर्स पुलिस वालों को बुरी तरह से मार देते हैं जिसकी शोर सुनकर बैक अप टिम फोरन वा पहुच जाती है और तब तक काफी देर हुचुकी थी लेकिन भाग से फैंग अब भी जिन्दा था और राकिर में कंपनी के दोनों मालिकों को पुलिस वारा पकड़ भी लिया जाता है जमीन में गाड़ी एक लड़की भी मिलती है जिसकी आला काफी गंबीर थी जिसे देखकर केविन और वाग को लगता है कि ये लड़की दोनों मालिकों को पाच्वा शिकार होगा क्योंकि उसके भी पेट में चोड लगी थी इसलिए उस लड़की को तुरण होस्पिटल ले जाया जाता है जीसी के साथ ये केस भी क्लोज कर दिया जाता है क्योंकि ये केस अब सुलच चुका था पर यहां वाग अपने बेटी के उस सदमे में पूरा कोया हुआ वो स्पिटल की सबसे खास बात मिस कर देता है जो क्या है हमें आगे रिविल होगा दोनों फिर केस को सॉल्व करने के जश्ट में हुआं के गर पर अच्छा टाइम बिताते जीसी खुश मूर में हुआं कभी अपनी पत्नी से दूर्या काम होने लगता है पर जब वोगां की नीन सुबह खुलती है तब वो देखता है कि केविन के हाथों में उसकी जबान थी जो अब मर चुका था यानि कि कातिल का पांचवा शिकार वो लड़की नहीं बलकि खुल केविन था और कातिल अब भी जिन्दा है आप फॉरण वाँ पूलिस आ जाती है जीने भी केविन के नाक से वही फंगस मिलता है और क्यूंकि ये फंगस इसी की जरीए केविन को दिया गया था तो फंगस सांस के जरीए वोग के शेरी में भी प्रवेश कर चुका था और तब उसकी तवियत भी खराब हुजाती है इसलिए उसे तुरण अस्पताल ले जाया जाता है और अब जाकर अस्पताल में वाँ को फ्रिस की वो खास बाद चमक जाती है ये अमर वो ही हो सकता है जीस की पास डबल विजन हो और साथ ही उसको कोई जान लेगा बिमारी भी हो अब क्यूंकि जीस लड़की को ओंग वोंग केविंग ने उस मंदिर से बचा कर लाए थे उसे ब्रेंट यूमर था इसलिए वोंग करशंग सीधे उस पर जाता है इसलिए वो तुरंद उसके वाड में पहुच जाता है पर वो लड़की पहले ही भाग चुके थी इसलिए फिर वोंग बिना किसी बैक अप के उसी मंदिर पहुचता है और उसी चारो तरफ डूनने लगता है जो उसे उपर तेहती नजर आती है जिसकी होंग के सामने आने के बाद वो नूरिस करता है कि उसकी आँख में सच में डबल विजन्स मुझूद है यानि की असली कातिल वाई है और अब उसे अमरोंने के लिए अपने चटवे पड़ाओ यानि की होंग की जान लेनी की ज़रुरत थी इसले वो होंग के इर्दिद और भी फंगस फैला देती है जो होंग की नाक में प्रोवेश कर जाते है जीससे उसकी आलग और खराबोने लगती है यान एक और खुलासा होता है कैसे वो लड़के अपने शिकार को उसी तरह मारती थी जैसे वो चाहती थी क्योंकि वो अपने डबल विजन के शक्ती से किसी भी इनसान को मन मुताबिक हलुसिनेशन दिखा सकती थी इसले वो होंग को भी हलुसिनेशन में उसके सबसे बड़े डर उसकी बेटी को सामने लेकर आ जाती है जहां फिर वोंग भी अपने बेटी को बचाने के लिए उस लड़की पर गोली चला देता है जिससे वो वो ही डेर हो जाती है जिसके बाद वो से लेकर अस्पताल पहुच जाता है वोंग को अभी या डॉक्टर से ये पता चलता है कि 17 साल पहले इस लड़की और इसकी जुड़ा बेहन का जनब इसी अस्पताल में हुआ था यानि कि मूवी के शुरुआत में दिखाई गई वो प्रेगनेट मैला उसकी ही मा थी लेकिन इसकी बेहन मरी हुई पैदा हुई जिसके पास बिल्कूल इसी तरह के डबल विजन थे इसलिए हमने उसकी लाश को अपने पास शुर के लिए रख लिया जो वही बच्ची थी जिसे हुआ की बेहन के शेरी को यहा देखा तो वो कहने लगी कि उसकी बेहन के आत्मन उससे बाग की कि वो अब हमर हो चुकी है इसलिए उसी की तरह वो भी हमर बनना चाहती थी इसलिए उसने ये सब अज़ाम दिया लेकिन इसकी तुरंट बाद हॉंग देखता है कि उसकी पत्नी अपनी बेटी पर बुरी तरह से बिगड रही है जीस से वो समझ जाता है कि वो अब भी उसके हलूसिनेशन में कहद है क्योंकि चिंग अपनी बेटी पर कभी गुसा नहीं होती इससे पहले कि उस लड़की का रिच्वल पूरा हो जाए और वोंग खुद अपनी जान ले ले वो किसी तरह उस लड़की को असलियत में गोली मार देता है जीस से सच में उसकी मौत हो जाती है जीस से वो हलुसिनेशन से बाहर आ जाता है पर क्योंकि वोंग की दिमाग में काफी ज़्यादा फंगस पहुच चुका था इसलिए वो भी नहीं बच पाता और आखिर में अपना दम वही तोड़ देता है फिर वहाँ पुलिस और वोंग की पतनी चिंग अपनी बेटी के साथ पहुच दिये जहां चिंग वोंग उठाने की लाग कोशिश करती है पर वो नहीं उठता पर जब चमलकार से उठी बेटी पूरे जोश में आकर अपनी मुझे से अपनी पीता का नाम को करती है तब आजका दूसरा चमलकार हो जाता है क्योंकि अब वहां के आँखों से आंसो बेने लगते जो खुशी की आंसो थे क्योंकि अब उसकी बेटी बोल सकती है जीसी हैपी एंड नहीं के साथ यह मूवी यही समात हो जाती है पर अब मूवी के कहानी के बारे में बात करें तो यह मूवी जबरदस रही मुझे तो यह बहुत पसंद आई और आपको भी यह में ज़रूर रेकमंड करूँगा आगर आपको यह मूवी देखनी है तो आपको यह प्राइम वीडियो पर मिल जाएगी जीसे आपको VPN लगा कर देखना होगा क्योंकि यह USA में मौझूद है वह ही क्या सच में एक फंगस इंसान को हैलूसिनेट कर सकता है तो हाँ साइन्टिफिकली यह मुंकिन है क्योंकि यह हैलूसिनेजिक इफेक्स टिपिकली स्पेसिफिक साइको एक्टिव कंपाउंड की वज़े से होते जो यह फंगी प्रोडूस करते जो ब्रेन की निउरो ट्रंस्मिटर सिस्टम की साथ इंटरैक करते जो साइको एक्टिव मश्रूम्स और अमेनितम उसकारिया में पाए जाते यानि कि अगर आपको किसी को हैलसिनेट करना हो तो इन चीजों का प्रयोग यह जा सकता है तो अब एक खास सवाल आता है कि आप इसका किस पर प्रयोग करना चाहेंगे मुझे कमेंट में ज़रू बताए अब आई होप आपको मेरी एक्स्मिनेशन पसंद आई अगर हाँ तो दोस्तो वीडियो अपनी दोस्तों से शेर करना ना बोलिये और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा मनुवल ज़रू बढ़ा है यूगि हर एक वीडियो बनाने में बहुत मेनच जाती है और आपके सपोर्ट से ही मेरा चैनल चल पाएगा मिलते हैं अगली वीडियो के एक्स्मिनेशन पर तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों